नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 24 मार्च, दिन रविवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले आप सभी को Holika Dahan की हार्दिक शुभकामनाएं। अब एक नजर सुर्खियों पर। Holika Dahan आज, जाने शुभ मुहूर्त। बिहार बोर्ड के अध्यक्ष ने मैट्रिक रिजल्ट जारी होने को लेकर दिया अपडेट। प्रदेश में कई जगहों पर होली के दिन बारिश की संभावना। बिहार बोर्ड की बारहवीं की परीक्षा में सिवान के मृत्युंजय कुमार बने science topper. Voter ID card में इस तरह से एड्रेस करें अपडेट। ड्राइविंग लाइसेंस को घर बैठे रिन्यू करवाना संभव। राजस्थान रॉयल्स और लखनऊ सुपर जायंट्स के बीच आज होगा मुकाबला। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। SSC Phase 12 के तहत दो पदों पर भर्ती के लिए एक और मौका। एसएससी ने उम्मीदवारों को फेज 12 सिलेक्शन पोस्ट के लिए अप्लाई करने का एक और मौका दिया है। पहले इसके आवेदन की आखिरी तारीख 18 मार्च थी, जो बढ़ाकर 26 मार्च कर दिया गया है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक website H T T P S S S C dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इस भर्ती के तहत दो हजार उनचास रिक्त पद भरे जाएंगे, जिसमें programme assistant, upper division clerk, library और सूचना सहायक के पद शामिल हैं। अलग-अलग पदों के लिए अलग-अलग शैक्षणिक योग्यताएं निर्धारित की गई हैं। किसी में 10वीं या 12वीं तो किसी पद के लिए स्नातक पास होना जरूरी है। आवेदन शुल्क के तहत आपको 100 रुपए देने होंगे। इस भर्ती से संबंधित सटीक और अधिक जानकारी के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसाइट और अधिसूचना को जरूर देख लें। Holika Dahan आज, जाने शुभ मुहूर्त। आज है Holika Dahan. आज के दिन Bhadra Kaal सुबह के नौ बजकर पचपन मिनट से लेकर रात के ग्यारह बजकर तेरह मिनट तक रहेगा। ऐसे में Bhadra के बाद रात ग्यारह बजकर तेरह मिनट पर Holika Dahan होगा। इस बार लोगों को देर रात तक Holika Dahan के लिए इंतजार करना होगा। वहीं एक बजकर बीस मिनट पर शुभ मुहूर्त होने की बात कही जा रही है। होली पर 100 साल के बाद चंद्र ग्रहण का दोष मना है। हालांकि ये चंद्र ग्रहण भारत में नहीं है। मालूम हो कि फाल्गुन महीने की पूर्णिमा की तिथि को होली का त्योहार मनाया जाता है और इसके ठीक पहले एक दिन Holika Dahan होती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन बुराई पर अच्छाई की जीत हुई थी। आप Holika Dahan कैसे मनाएंगे, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। बिहार बोर्ड की 12वीं की परीक्षा में सिवान के मृत्युंजय कुमार बने साइंस टॉपर। बिहार बोर्ड की 12वीं की परीक्षा परिणाम का, की घोषणा हो गई है। इसमें सिवान के मृत्युंजय कुमार साइंस के टॉपर बने हैं। इन्होंने परीक्षा में 481 नंबर हासिल किए हैं। शेखपुरा की रहने वाली प्रिया कुमारी कॉमर्स की टॉपर बनी है। इन्हें कुल 478 अंक मिले हैं, जब, जबकि आर्ट्स के टॉपर पटना के तुषार कुमार हैं। इन्हें परीक्षा में चार सौ बिरासी अंक हासिल हुए हैं। साइंस संकाय में छपरा के सिमरन गुप्ता दूसरी टॉपर हैं। इधर सीतामढ़ी के वरुण कुमार तीसरे नंबर पर साइंस टॉपर हैं। पटना के गौ-, सौरभ कुमार कॉमर्स के दूसरे टॉपर हैं। पटना के ही गुलशन कुमार कॉमर्स में थर्ड टॉपर हैं। साइंस की टॉपर लिस्ट में टॉप 5 में 11 छात्र और छात्राएं हैं, जबकि आर्ट्स में टॉप 5 में 5 बच्चे हैं और कॉमर्स संकाय में टॉप 5 में 8 छात्र और छात्राओं ने बाजी मारी है। आपको बता दें कि अठासी दशमलव आठ चार लड़कियां पास हुई है, जबकि लड़कों का पासिंग प्रतिशत पचासी दशमलव छह नौ है। तीनों संकाय में टॉपरों की सूची में 25 छात्रों ने अपनी जगह बनाई है। टॉपर में पहला स्थान टॉपर में पहला स्थान प्राप्त करने पर छात्रों को एक एक लाख रुपए इनाम के तौर पर दिए जाएंगे। साथ ही एक किंडल और लैपटॉप मिलेगा। वहीं दूसरा स्थान प्राप्त करने पर पचहत्तर हजार रुपए, एक किंडल और एक लैपटॉप मिलेगा, जबकि तीसरा स्थान प्राप्त करने पर पचास हजार रुपए, एक किंडल और एक लैपटॉप मिलेगा। तीसरा स्थान प्राप्त करने वालों को पंद्रह हजार रुपए नगद और लैपटॉप दिए जाएंगे। वोटर आईडी कार्ड में इस तरह से एड्रेस करें अपडेट। वोटर आईडी कार्ड में एड्रेस को आसानी से अपडेट किया जा सकता है। वोटर आईडी कार्ड पर अपडेट पता होना सही होता है, इसे आप आसानी से अपडेट कर सकते हैं। भारत निर्वाचन आयोग की ओर से नागरिकों को वोटर आईडी कार्ड को अपडेट करने के लिए एक प्लेटफॉर्म प्रदान किया जा सकता है। वोटर आईडी कार्ड के डिटेल को अपडेट करने के लिए H T T P S voters dot E C I dot G O V dot I N पर विजिट करना होगा। इसमें फॉर्म आठ को चुनना है। इस, इसके बाद एंट्री में सुधार सेक्शन को चुनना है। इसमें आधार कार्ड, यूटिलिटी बिल आदि को अपलोड कर एड्रेस आदि का अपडेट किया जा सकता है। बिहार बोर्ड के अध्यक्ष ने मैट्रिक रिजल्ट जारी होने को लेकर दिया बड़ा अपडेट। बिहार बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर ने मैट्रिक रिजल्ट जारी होने को लेकर अपडेट दिया है। उन्होंने ईटीवी भारत के साक्षात्कार में बताया है कि मैट्रिक की परीक्षा परिणाम इकतीस मार्च तक जारी कर दिए जाएंगे। वहीं शिक्षकों को राज्य कर्मी का दर्जा देने के लिए आयोजित सक्षमता परीक्षा का परिणाम अप्रैल के पहले सप्ताह में जारी कर दिया जाएगा। आनंद किशोर ने जानकारी दी है कि रिजल्ट से संबंधित सभी काम करीब करीब पूरे हो चुके हैं। रिजल्ट के लिए सरकार उच्च तकनीक का भी प्रयोग कर रही है। बिहार बोर्ड के बारहवीं की परीक्षा में लड़कियों का पासिंग प्रतिशत लड़कों से अधिक है। इस संबंध में आनंद किशोर ने कहा है कि बिहार सरकार की बालिका शिक्षा के क्षेत्र में अलग-अलग कार्यक्रमों का ये फल है। सीतामढ़ी में जल्द भव्य मंदिर के निर्माण की हो सकती है घोषणा। सीतामढ़ी में जल्द भव्य मंदिर के निर्माण की घोषणा हो सकती है। रामायण रिसर्च काउंसिल के राष्ट्रीय अध्यक्ष परमहंस स्वामी सांदीपेंद्र जी महाराज ने जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि सीतामढ़ी में मां सीता की भव्य प्रतिमा को स्थापित करने के लिए काउंसिल को तीस एकड़ की भूमि उपलब्ध हो चुकी है। इसके अलावा पच्चीस एकड़ भूमि के लिए बातचीत चल रही है। संबंधित क्षेत्र में पर्यटन स्थल बनाने का प्रयास किया जा रहा है। चुनाव के बाद जल्द ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भूमि पूजन के लिए आग्रह करने की बात कही गई है। साथ ही जल्द ही भव्य मंदिर के निर्माण की घोषणा हो सकती है। डीएलएड प्रवेश परीक्षा के लिए आवेदन की बढ़ी तारीख। डीएलएड की प्रवेश परीक्षा 2024 के लिए ऑनलाइन आवेदन की तिथि बढ़ गई है। शुल्क जमा करने की अवधि में विस्तार हुआ है। पहले 21 मार्च तक आवेदन किया जा सकता था, लेकिन अब विलंब शुल्क के साथ 24 और 25 मार्च को आवेदन किया जा सकता है। इसके लिए परीक्षार्थियों को website H T T P S Bihar board online dot Bihar dot G O V dot I N पर आवेदन करना होगा। जानकारी के अनुसार 30 मार्च से 28 अप्रैल के बीच डीएलएड की प्रवेश परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। दो पालियों में एग्जाम होगा। बिहार बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट से एडमिट कार्ड को डाउनलोड किया जा सकेगा।
ड्राइविंग लाइसेंस को घर बैठे रिन्यू कराना संभव। ड्राइविंग लाइसेंस को घर बैठे रिन्यू कराना संभव है। मालूम हो कि ड्राइविंग लाइसेंस की एक्सपायरी डेट होती है, साथ ही यातायात नियमों का पालन नहीं करने पर ड्राइविंग लाइसेंस रद्द हो सकता है। इसे घर बैठे रिन्यू करने के लिए आपको website H T T P S Sarathi dot Parivahan dot G O V dot I N Sarathi service slash state selection dot D O पर विजिट करना है। इसके बाद आपको अपने राज्य का चयन करना होगा। इसके बाद ड्राइविंग लाइसेंस के मेन्यू में सर्विस ऑफ ड्राइविंग लाइसेंस के विकल्प का चयन करना है। फिर एक एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कर इसको भरकर संबंधित दस्तावेजों को अपलोड कर देना है। इसके बाद आपको ऑनलाइन मोड में रुपयों का भुगतान करना होगा। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे राजकुमार शुक्ल के बारे में। बिहार के रहने वाले राजकुमार शुक्ल एक स्वतंत्रता सेनानी थे। इनका जन्म 23 अगस्त वर्ष 1875 में बिहार में चंपारण के मुरली भरहवा में हुआ था। ये वही शख्स थे जिन्होंने महात्मा गांधी को चंपारण आने के लिए राजी किया था, जिसके बाद आगे चलकर चंपारण सत्याग्रह हुआ। 20 मई वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में इन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया। होली पर सुरक्षा के होंगे पुख्ता इंतजाम, कैमरे से होगी निगरानी। बिहार में होली पर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम होंगे। त्योहार के दौरान हुड़दंगई करने वाले लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। पुलिसकर्मी केंद्रीय बलों के साथ कोने कोने पर नजर रखेंगे। पटना में सीसीटीवी कैमरे से निगरानी रखी जाएगी। शराब अथवा मादक पदार्थों की तस्करी करने वाले लोगों पर पुलिस की पैनी नजर होगी। होली को लेकर पुलिस ने फ्लैग मार्च करके लोगों को शांति का संदेश दिया। वहीं आज के लिए रिएक्शन टीम के जवानों की तैनाती की जाएगी। ट्रिपल लोड बाइकर्स और लहरिया काटने वालों पर भी एक्शन लिया जाएगा। 24 घंटे कैमरों से निगरानी होगी। बीपीएससी शिक्षक भर्ती परीक्षा पेपर लीक मामले की होली की छुट्टी में भी होगी जांच। बिहार लोक सेवा आयोग यानी बीपीएससी की फेज तीन शिक्षक भर्ती पेपर लीक मामले की होली की छुट्टी में भी जांच जारी रहेगी। इसको लेकर आर्थिक अपराध इकाई की ने वरीय अधिकारियों के साथ बैठक की है। इस दौरान विशेष टीम को निर्देश दिए गए हैं। इस मामले में गिरफ्तार लोगों से पूछताछ हो रही है। इनकी निशानदेही पर बिहार के साथ ही उत्तर प्रदेश के अलग अलग जिलों में छापेमारी हो रही है। तीन अभियुक्तों को दो दिनों की रिमांड पूरी हो चुकी है। इसके बाद उन्हें जेल भेज दिया गया है। इनमें पेपर इनसे पेपर लीक से जुड़े मामले की पूछताछ की जा रही है। साथ ही अन्य अभियुक्तों की तलाश जारी है। भोजपुरी एक्टर पवन सिंह ने पत्नी को गिफ्ट की कार। भोजपुरी एक्टर पवन सिंह ने अपनी पत्नी ज्योति सिंह को कार गिफ्ट किया है। इस दौरान दोनों साथ नजर आए। हाल ही के दिनों में दोनों पति पत्नी को एक दूसरे के साथ देखा गया था। इसके बाद ही उनके फैंस काफी खुश हो रहे थे। ज्योति सिंह ने खुद पवन सिंह के साथ अपने वीडियो को सोशल मीडिया पर शेयर किया है। इस वीडियो में ज्योति सिंह पैर छूकर पवन सिंह का आशीर्वाद देती हुई नजर आ रही हैं। दोनों ने साथ में नई गाड़ी की पूजा भी की है। इस मौके पर फैंस उन्हें बधाई देते हुए नजर आ रहे हैं।
Bihar Board बारहवीं का स्क्रूटनी और कंपार्टमेंट एग्जाम फॉर्म भरने की डेट हुई जारी। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने बारहवीं का परीक्षा परिणाम जारी कर दिया है। इसके बाद स्क्रूटनी और कंपार्टमेंट एग्जाम फॉर्म भरने की डेट जारी कर दी गई है। बिहार बोर्ड के अध्यक्ष आनंद किशोर ने इस संबंध में जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि 28 मार्च को स्क्रूटनी और बिहार बोर्ड कंपार्टमेंटल परीक्षा 2024 के लिए परीक्षा फॉर्म भरे जाएंगे। अगर किसी छात्र या छात्रा के किसी विषय में अंक कम हो या किसी विषय में फेल हो गए हैं तो वे इसके लिए 28 मार्च से आवेदन कर सकते हैं। स्कूल के प्रधान के जरिए स्कूल के प्रधान के जरिए स्क्रूटनी और कंपार्टमेंट एग्जाम फॉर्म भरे जाएंगे। कंपार्टमेंटल परीक्षा और विशेष परीक्षा के लिए डेट शीट जारी किए जाएंगे। प्रदेश में कई जगहों पर होली के दिन बारिश की संभावना। एक बार फिर से प्रदेश में अधिकतर जगहों पर बादल छाए रहने और कुछ स्थानों पर बारिश के कारण तापमान में गिरावट देखने को मिल रही है। हालांकि मौसम विभाग के मुताबिक आज का मौसम शुष्क रहने वाला है, लेकिन कल प्रदेश में कई जगहों पर बारिश की संभावना जताई जा रही है। साथ ही मौसम विभाग द्वारा चेतावनी भी जारी की गई है। प्रदेश में आज का अधिकतम तापमान 30 से 32 डिग्री और न्यूनतम तापमान 18 से 20 डिग्री रहने की बात कही गई है। बिहार के सभी यूनिवर्सिटीज के पास होगा अपना डेटा बैंक। बिहार के सभी विश्वविद्यालयों के पास अपना डेटा बैंक होगा। इसके लिए सॉफ्टवेयर डेवलप किया जाएगा। राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर ने इस प्रस्ताव पर स्वीकृति दे दी है। बिहार की हर यूनिवर्सिटी को कार्यान्वित करने का आदेश दिया गया है। राज्यपाल ने कहा है कि बिहार के विश्वविद्यालयों का डेटा बाहर की एजेंसियों के पास नहीं जाना चाहिए। वहीं राज्यपाल के इस फैसले के बाद करोड़ों की बचत होगी। यूनिवर्सिटी इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट सिस्टम की निजी एजेंसी से काम नहीं लेने का निर्देश है। विश्वविद्यालय खुद अपना सॉफ्टवेयर डेवलप करेंगे। बिहार पैटर्न में आज हम बात करेंगे सीता कुंड के बारे में। बिहार के गया शहर में विष्णुपद मंदिर के विपरीत दिशा में स्थित सीता कुंड सांस्कृतिक दृष्टि से एक अमूल्य धरोहर है। सीता कुंड का संबंध रामायण काल से है और ऐसा माना जाता है कि सीता ने अपने ससुर दशरथ को अपना पिंड दान दिया था। सीता कुंड एक छोटा सा मंदिर है जो विष्णुपद मंदिर के ठीक सामने फल्गु नदी के दूसरे तट पर स्थित है। एक अन्य किंवदंती के अनुसार सीता माता ने राम और लक्ष्मण के साथ चौदह वर्ष के वनवास पर जाते समय इस कुंड में स्नान किया था और इसलिए इसका नाम सीता कुंड पड़ा। ये अतीत में हुई कई सांस्कृतिक विकासों का गवाह है और आज भी लोग उसी प्रथा को एक परंपरा के रूप में आगे बढ़ा रहे हैं। आज जारी हो सकती है जदयू के प्रत्याशियों की लिस्ट। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पार्टी जदयू के प्रत्याशियों की लिस्ट आज जारी हो सकती है। इस संबंध में बीते दिन मंत्री विजय चौधरी ने बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि प्रत्याशियों की लिस्ट 20 घंटे के अंदर जारी की जाएगी। जदयू जल्द ही 16 सीटों पर अपने उम्मीदवारों की लिस्ट जारी करेगा। बताया जा रहा है कि जदयू ने अपने उम्मीदवारों की सूची फाइनल कर ली है। कई सीटों पर मौजूदा सांसदों को ही टिकट दिए जाएंगे। शिवहर की सीट से पूर्व सांसद आनंद मोहन की पत्नी लवली आनंद को टिकट मिल सकता है। वहीं राष्ट्रीय लोक मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष रमेश कुशवाहा और उनकी पत्नी विजय लक्ष्मी कुशवाहा ने भी जदयू को ज्वाइन कर लिया है। इसके बाद विजय लक्ष्मी कुशवाहा को भी टिकट मिल सकता है।
लोकसभा की पूर्व अध्यक्ष मीरा कुमार नहीं लड़ेंगे चुनाव। लोकसभा की पूर्व अध्यक्ष मीरा कुमार चुनाव नहीं लड़ेंगी। पूर्व लोकसभा अध्यक्ष ने ये घोषणा की है कि वो आगामी लोकसभा का चुनाव नहीं लड़ेंगी, लेकिन वो सामाजिक न्याय, समावेशी विकास और महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए काम करना जारी रखेंगी। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर पोस्ट कर इस बात की जानकारी दी है। मालूम हो कि इससे पहले मीरा कुमार के बारे में चर्चा की जा रही थी कि वो 2024 के लोकसभा चुनाव में अपनी किस्मत आजमा सकती हैं, लेकिन उन्होंने चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया है। वहीं मीरा कुमार बिहार से हैं और वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रमुख नेताओं में से एक हैं। आरएलएम प्रदेश अध्यक्ष रमेश कुशवाहा पत्नी के साथ जदयू में शामिल। लोकसभा के चुनाव से पहले उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी आरएलएम के प्रदेश अध्यक्ष रमेश कुशवाहा अपनी पत्नी विजय लक्ष्मी कुशवाहा के साथ जदयू में शामिल हो गए हैं। दोनों ने नीतीश कुमार की पार्टी जदयू को की सदस्यता ले ली है। इसके बाद चर्चा हो रही है कि सिवान की सीट से विजय लक्ष्मी कुशवाहा जदयू की प्रत्याशी हो सकती है। वहीं रमेश कुशवाहा जीरादेई से जदयू के टिकट पर विधायक रह चुके हैं। रमेश कुशवाहा ने इस मौके पर सीएम नीतीश कुमार का आभार व्यक्त किया है। साथ ही कहा है कि इस बार लोकसभा के चुनाव में बिहार की 40 की 40 सीट जीतने का लक्ष्य है। वहीं आरएलएम के प्रदेश अध्यक्ष के जदयू में शामिल होने पर उपेंद्र कुशवाहा ने कहा है कि उनसे आग्रह कर रहे हैं कि कुछ और उम्मीदवार की जरूरत पड़े तो प्लीज बताइए। कांग्रेस सांसद रंजीत रंजन पर इस मामले में एफआईआर दर्ज। कांग्रेस सांसद रंजीत रंजन की मुश्किलें लोकसभा चुनाव से पहले बढ़ चुकी हैं। दरअसल सुपौल में सदर थाना में इन पर आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन के मामले में केस दर्ज किया गया है। थाना में आवेदन सेक्टर संख्या 32 के सेक्टर पदाधिकारी अनिल कुमार ने दिया है, जिसके बाद थाना कांड संख्या 202 24 के तहत मामला दर्ज करवाया गया है। मामले को लेकर अनिल कुमार ने बताया है कि सांसद रंजन द्वारा यहां पर आने के लिए पहले से किसी प्रकार की अनुमति नहीं ली गई थी। आवेदन में बताया गया कि कोसी नदी में एक बांस का चचरी पुल बना हुआ है, जिस पर जिस पर से होते हुए एक साथ रंजीत रंजन के 30 से 40 समर्थक पार करने लगे थे, जिससे एक बड़ी अनहोनी हो सकती थी। राजस्थान रॉयल्स और लखनऊ सुपर जायंट्स के बीच आज होगा मुकाबला। आईपीएल 2024 में राजस्थान रॉयल्स और लखनऊ सुपर जायंट्स के बीच आज मुकाबला होगा। इस मैच का आयोजन राजस्थान रॉयल्स के होम ग्राउंड यानी जयपुर के सवाई माधोपुर स्टेडियम में हुआ है। संजू सैमसन के हाथ में राजस्थान रॉयल्स की कमान है और केएल राहुल लखनऊ सुपर जायंट्स की कप्तानी कर रहे हैं। मालूम हो कि केएल राहुल लंबे समय के बाद इस मैच में वापसी कर रहे हैं। जानकारी के अनुसार दोनों ही टीमों के बीच आज शाम के साढ़े तीन बजे से मुकाबला खेला जाएगा। वहीं ये मैच काफी दिलचस्प होने वाला है। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन वर्ष 1946 में ब्रिटिश कैबिनेट मिशन ब्रिटिश राज से भारतीय नेतृत्व को सत्ता के हस्तांतरण पर चर्चा करने और योजना बनाने के लिए भारत आए थे। आज के दिन वर्ष 1977 में मोरारजी देसाई भारत के चौथे प्रधानमंत्री बने और केंद्र में पहली बार गैर कांग्रेसी सरकार बनाई गई थी। आज के दिन वर्ष 1999 में पीएन भागवती जो भारत से थे, वे लगातार दूसरी बार संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार समिति के उपाध्यक्ष चुने गए थे। आज के दिन विश्व क्षय रोग दिवस और ग्रामीण डाक जीवन बीमा दिवस मनाते हैं।
प्याज के निर्यात पर फिर लगा बैन। पिछले साल दिसंबर के महीने में प्याज के एक्सपोर्ट पर बैन लगाया गया था। ये इकतीस मार्च को खत्म हो रहा था। इसके बाद अब एक बार फिर से प्याज के निर्यात पर प्रतिबंध लगाया गया है। हालाँकि लोगों की ओर से बैन के हटने की उम्मीद की जा रही थी। फ़िलहाल अगले आदेश तक के लिए प्याज के एक्सपोर्ट पर बैन लगाया गया है। इस, इसके बाद एक्सपोर्ट करने वाली कंपनियों ने इसे इस फैसले को गैर ज़रूरी करार दिया है। उनका कहना है कि कीमत के कम होने के बाद भी प्याज के निर्यात को रोका जा रहा है। ये ठीक नहीं है। वहीं सरकार के इस फैसले के बाद विदेशी बाजारों में प्याजों की कीमतों में इजाफा हो सकता है। कैब बुक करने के बाद किराया बढ़ने पर ऐसे ले रिफंड। कैब बुक करने के बाद किराया बढ़ने पर रिफंड लिया जा सकता है। कई बार ऐसा देखा जाता है कि कैब को बुक करने के वक्त किराया कम होता है, लेकिन कैब से उतरते वक्त किराया बढ़ जाता है। इसके कई कारण हो सकते हैं। कभी कभी लंबे जाम में फंसे होने के कारण वेटिंग टाइम और डीजल की खपत अधिक होती है। ऐसे में ऐप पर खुद ही किराया बढ़ने लगता है। ऐसी स्थिति में आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं, लेकिन कई बार बिना जाम में फंसे ही किराया बढ़ जाता है। अगर ड्राइवर के द्वारा लंबे रूट से ले जाने पर आपका किराया बढ़ा है तो आप इसकी शिकायत ऐप के हेल्प विकल्प में जाकर कर सकते हैं। चैट या कॉल के माध्यम से आप आसानी से इसकी शिकायत कर सकते हैं। इसके बाद आप रिफंड भी ले सकते हैं। आज के वायरल खबर में हम बात करेंगे रेल मंत्रालय के वायरल हो रहे ऑफ़र लेटर के बारे में। रेल मंत्रालय के नाम पर एक ऑफ़र लेटर वायरल हो रहा है। इस ऑफ़र लेटर के तहत दावा किया जा रहा है कि आवेदकों की नियुक्ति टिकट कलेक्टर के नाम पर की गई है। लेकिन आपको बता दें कि ये खबर पूरी तरह से फर्जी है। रेल मंत्रालय द्वारा टिकट कलेक्टर के लिए परीक्षा ली जाती है, जिसे पास करने के बाद ही आप टिकट कलेक्टर बन पाते हैं। ऐसे में इस तरह के ऑफ़र लेटर पर विश्वास नहीं करें। इस खबर को पीआईबी ने भी अपने एक्स प्लेटफॉर्म पर शेयर किया है, जहाँ इसे पूरी तरह से फर्जी बताया गया है। हम प्रतिदिन आपसे पाँच ऐसे ज़रूरी सवाल पूछेंगे और उसका जवाब बताएँगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएँगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पाँच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। तो हमारा पहला सवाल है, हाल ही में विश्व गौरैया दिवस कब मनाया गया है? ऑप्शन ए अठारह मार्च को, ऑप्शन बी है बीस मार्च को, ऑप्शन सी है उन्नीस मार्च को, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है बीस मार्च को। हाल ही में दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर कौन सा शहर बना है? ऑप्शन ए है बेंगलोर, ऑप्शन बी है बेगूसराय, ऑप्शन सी है गुरुग्राम, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है बेगूसराय। हाल ही में कौन सा देश विश्व दूरसंचार मानकीकरण असेंबली 2024 की मेजबानी करेगा? ऑप्शन ए है भारत, ऑप्शन बी है जर्मनी, ऑप्शन सी है मलेशिया, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं।
इसका सही उत्तर है भारत। झारखंड की स्थापना से पहले बिहार में कितने जिले थे? ऑप्शन ए है अड़तालीस, ऑप्शन बी है बावन, ऑप्शन सी है पचपन, ऑप्शन डी है पचास। इसका सही उत्तर है बावन। कौन से पुराने वंश बिहार से नहीं थे? ऑप्शन ए है मौर्य, ऑप्शन बी है गुप्त, ऑप्शन सी है कलिंग, ऑप्शन डी है नंद। इसका सही उत्तर है कलिंग। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया था, जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब जिनके नाम है रवि कुमार राम, नौसाद रजा, मुस्कान कुमारी पिंटू, रंजीत मिश्रा, अजय कुमार, संजीव कुमार, शिव शक्ति, राजेश मांझी, मुकुंद कुमार झा, मोहम्मद साकिर हुसैन, राजेश कुमार, जय कुमार, शोभानंद ठाकुर, गोपाल भगत, सुशील कुमार मोदी, रोहित सिंह, वेद प्रकाश सिंह, मदन कुमार, अखिलेश मंडल, रूबी कुमारी। इसके साथ ही बढ़ते आज के सवाल की और आज का सवाल है, आपके अनुसार बिहार बोर्ड की परीक्षा में लड़कियों के बेहतर प्रदर्शन का क्या कारण हो सकता है? हमें कमेंट करके जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।